SAARC क्या है? SAARC summit क्या है? SAARC देशों का समूह क्या यह अमेरिका के नाटो से मिलता जुलता कोई संगठन है? दोस्तों, आज इसी पर्टिकुलर टॉपिक पे मैं आपसे बात करने के लिए आया हूं। मैं सुनील अपने चैनल Sparsh Academy के लिए एक बार लंबे समय के बाद आपके सामने रूबरू हुआ हूं, एक बेहद ही करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आपसे बात करने के लिए। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है SAARC के बारे में। मैं SAARC के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आज आपको बताऊंगा जिसको आप नोट करिएगा, जो एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इस पॉइंट पे हम लोग आगे बढ़े उससे पहले मैं एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि ऑफलाइन एसएससी के लिए और टेट इत्यादि के लिए और एयरफोर्स इत्यादि के लिए जो बैचेज़ हैं वो ऑफलाइन हमारे शुरू हो चुके हैं। आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पे या फिर हमारे वेबसाइट www.sparshfoundation.in पे जाकर जानकारी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए आइए शुरू करते हैं SAARC के बारे में। फ्रेंड्स, जहाँ तक मैं पहले आपको बता दूं कि SAARC का फुल फॉर्म क्या है, तो SAARC का जो फुल फॉर्म है वो South Asian Association for Regional Cooperation इसका फुल फॉर्म है। आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। इसे हिंदी में दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स, इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी वो 8 दिसंबर 1985 में ढाका, जो कि Bangladesh की राजधानी है, वहाँ पर हुई थी। यह South Asia के 8 देशों का एक समूह है जिसमें भारत भी एक मेंबर है। वो आपके 8 देश जो हैं वो आप स्क्रीन पे चल रहे देख सकते हैं। भारत है, Pakistan है, Bangladesh है, Bhutan है, मालदीव है, Nepal है और Afghanistan है। SAARC देशों के समूह को जानने के लिए आप इन फ्लैग जो स्क्रीन पे चल रहे हैं इन फ्लैग्स हैं, इनके माध्यम से भी देख सकते हैं कि कैसे भारत, Pakistan, फिर उसके बाद Bangladesh, तमाम देशों के फ्लैग हैं। और ये है SAARC का लोगो। लोगो को भी आप ध्यान से जान लीजिए फ्रेंड्स, ये लोगो को देख के भी आप SAARC countries को आसानी से जान जाएंगे, समझ जाएंगे और उसे पहचान जाएंगे। सिर्फ यह जो SAARC देशों के अंतर्गत जितने देश आते हैं, अगर उसको इंटरनेशनली उसको मेज़र करें, हम उसको मापें, तो 2019 के अनुसार यह 3% पूरे वर्ल्ड के एरिया को कवर करते हैं, जबकि अराउंड 21% वर्ल्ड की पूरी पॉपुलेशन इसके अंतर्गत आ 4.21 जो वर्ल्ड इकोनॉमी मीन्स जीडीपी है वो इन south asian countries के थ्रू है। जहाँ तक इस संगठन की हम बात कर लें, इस संगठन ने अपने ऑब्जर्वर को भी इन्होंने नियुक्त किया है, जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया, चाइना, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका जैसे देश इस संगठन के मीन्स SAARC का जो देशों का समूह है इसके ऑब्जर्वर के रूप में भी माना जाता है। दूसरी बात, जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको बता दूं, उस पॉइंट पे भी ध्यान दीजिएगा कि एग्ज़ाम में पूछता है कि SAARC के सचिवालय कहाँ पर इस्टेब्लिश है, तो आपको बता दूं जो SAARC countries का सचिवालय है वो काठमांडू Nepal में, जो कि काठमांडू Nepal की राजधानी जो है वहाँ पर इस्टेब्लिश है। वर्तमान में इसके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो Sri Lanka के हैं, जिसका नाम इसाला रुआन वीराकून है। नाम थोड़ा टेढ़ा है, स्क्रीन पे आप इसको देखकर समझ सकते हैं। इसके अतिरिक्त मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे दूं, साफ्टा साफ्टा का नाम आपने सुना होगा, जो South Asian free trade area के नाम से एक योजना कह सकते हैं शुरुआत की गई थी। वो SAARC देशों के बीच में जो ट्रेड है, व्यापार है, वो कैसे एक दूसरे से फ्री हो, उसको ध्यान में रखते हुए शुरुआत की गई थी। तो इसकी जो शुरुआत, साफ्टा की शुरुआत की गई थी वो 2006 में की गई थी कि जितने भी आठ देश हैं ये देश आपस में मिलके एक दूसरे से ट्रेड मीन्स व्यापार और अन्य गतिविधियों को संचालित कर सके। इसके साथ साथ एक और मैं आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको बता दूं कि पहले इस देश मीन्स पहले इस समूह में सात देश थे। सबसे लास्ट में इस ग्रुप में शामिल होने के लिए अप्लाई करने वाला देश आपका Afghanistan था, जिसने अप्लाई किया था कि वो SAARC का मेंबर बनना चाहता है। इसकी जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी वो ढाका Bangladesh में हुई थी और इसकी जो 19वीं मीटिंग जो कि Pakistan में होने वाली थी, लेकिन जब उसे भारत में मोदी जी आए हैं और Pakistan की जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ है कंटिन्यू भारत के प्रति, उसका लेकर भारत में एक अच्छी खासी यूँ कह ले तो लॉबिंग की और जो 19वीं SAARC Summit Pakistan में होने वाली थी वो कैंसिल होना पड़ा और 19वीं जो कि 2016 के में होने वाली थी वो SAARC Summit तब से कैंसिल है और अभी तक इसका भविष्य अधर में है कि इसकी मीटिंग कब होगी, कहाँ होगी, इसके बारे में कोई निर्णय नहीं लिया जा सका है। वैसे दो साल से कोरोना की वजह से इस मीटिंग को ये मीटिंग हो नहीं पाई है। तो इस तरीके से आपको मैंने पूरी जानकारी दी कि SAARC क्या है। आप SAARC देशों के इन फ्लैग्स को देख सकते हैं कि इन आठों देश के कौन-कौन से फ्लैग हैं। ये SAARC देश का अपना एक लोगो भी है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी जो मैंने दी है वो पसंद आई होगी। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन सारे बैचेज इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीएस के चल रहे हैं। आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देता हूं, आप वहां से देख सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। बहुत जल्दी मैं अपने फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने अवेलेबल रहूँगा। उम्मीद है।